हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम पूजा है। मैं आपको RS-CIT के बारे में कुछ बताना चाहती हूँ। हाल ही में मेरा गवर्नमेंट जॉब में सिलेक्शन हुआ है। इसके लिए मैं जी सर को बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ, जिन्होंने मुझे RS-CIT करने की सलाह दी। RSCIT Rajasthan state certificate course in information technology. RSCIT course राज्य सरकार से मान्यता प्राप्त एवं गैजेट नोटिफाइड कंप्यूटर कोर्स है। इस कोर्स को अनेक गवर्नमेंट जॉब के लिए एक अनिवार्य योग्यता के रूप में शामिल किया गया है। यह कोर्स RKCL द्वारा संचालित किया जाता है और इसकी अवधि तीन महीने है। इसमें कंप्यूटर का पूरा बेसिक ज्ञान दिया जाता है, जो कि एक बहुत ही शानदार LMS के माध्यम से सिखाया जाता है, जिसमें लगभग 250 से ज़्यादा प्रैक्टिकल असाइनमेंट से कंप्यूटर की आधारभूत जानकारी दी जाती है। इन 250 असाइनमेंट्स को पूरा करने पर हमें अधिकतम 30 अंक प्राप्त होते हैं। और हाँ दोस्तों, इन 30 अंकों में से हमें 12 अंक लाना अनिवार्य है, जिससे हम परीक्षा में बैठने योग्य हो जाते हैं, या यूँ कहूँ कि हमारा परमिशन लेटर पाने के लिए हमें 12 अंक लाना ज़रूरी है। शेष 70 अंकों की परीक्षा VMOU द्वारा आयोजित की जाती है, जिसमें उत्तीर्ण होने के लिए हमें न्यूनतम 28 अंक लाना अनिवार्य है। परीक्षा उत्तीर्ण करने के बाद हमें VMOU द्वारा इसका ई सर्टिफिकेट और प्रिंटेड सर्टिफिकेट ज्ञान केंद्र के माध्यम से मिल जाता है। जैसा कि मैंने बताया था, MS Office 2010, Windows 10 एवं इंटरनेट को व्यावहारिक तरीके से सिखाया जाता है। आगे इसके बारे में हमें अधिक जानकारी सर देंगे।
दोस्तों, जैसा कि पूजा ने आपको RSCIT course के बारे में बताया, इसके अलावा मैं कुछ महत्वपूर्ण बातों के बारे में बताऊंगा। आपको RSCIT में प्रवेश लेते समय ज्ञान केंद्र के ऑथराइजेशन को सुनिश्चित कर लेना चाहिए, जैसे ITG के कोड क्या है और इनका नाम RKCL की तथा CNC Infotech की वेबसाइट पर उपलब्ध है। इस कोर्स की फीस अट्ठाईस सौ पचास रुपये है और इसमें आप अपनी अटेंडेंस बायोमेट्रिक मशीन द्वारा होना भी सुनिश्चित कर लें। RSCIT में नामांकन कराते समय अपना नाम, पिताजी का नाम RSCIT की रसीद पर सही रूप से अंकित होना भी सुनिश्चित कर लें। RKCL द्वारा आपके दिए गए रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर SMS के द्वारा आपको RSCIT में रजिस्ट्रेशन की सूचना प्राप्त होती है और ईमेल द्वारा भी आपको सूचित किया जाता है। अधिक जानकारी के लिए RKCL के अधिकृत ज्ञान केंद्र पर संपर्क करें और अपना उज्जवल भविष्य सुनिश्चित करें। धन्यवाद।